हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक नए फ्रेश वीडियो में। और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे bajaj rs200 के बारे में, जो कि अपने अपने लुक और अपने परफॉर्मेंस की वजह से काफ़ी बेहतरीन अच्छी खासी रैंक कर रही है मार्केट में। तो चलिए आपको ले चलते हैं एजेंसी में बिना किसी देरी के और आपको काफ़ी डिटेल से बताते हैं rs200 के बारे में। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि आपके लाइक से हमें बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलता है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर आपको ले चलते हैं एजेंसी में।
तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं एजेंसी में और सबसे पहले हम आपको ये बता दें कि यहाँ पे bajaj pulsar RS200 के दो वेरिएंट आपको देखने को मिलेंगे। जो पहला वेरिएंट होगा वो विदाउट ABS होगा और जो दूसरा वेरिएंट होगा विथ ABS होगा। तो यहाँ पे जो एजेंसी में आपको सामने बाइक दिख रही है ये विथ ABS है, यानी इसमें आपको ABS single chain ABS का सपोर्ट मिलेगा। तो चलिए अब specification करके फीचर्स को लेके शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके हेडलैम्प को लेके। तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्विन हेडलैम्प आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी शार्प लगता है देखने में। और यहाँ पे अगर हम बात करें इसके फ्रंट टायर की, तो ये आपको मिलने वाला है यहाँ पे 180 का फ्रंट टायर। और जो इसके डिस्क की साइज़ है, फ्रंट वाले डिस्क की साइज़ ये है यहाँ पे 300 mm, यानी कि काफ़ी बड़ा डिस्क यहाँ पे लगाया गया है, प्लस सिंगल चैन ABS के साथ। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ABS का टैग भी लगा हुआ और नीचे ABS भी आपको दिख रहा होगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पे ABS का सपोर्ट मिला हुआ है, जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि हमारा जो ब्रेकिंग होगा वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव होगा। अगर हम बात करें इसके इंजन के कूलिंग सिस्टम की दोस्तों, तो हम आपको बता दें कि इसमें लिक्विड कूलिंग का सपोर्ट आपको मिलेगा, जिसकी वजह से हम ये चीज़ बड़े आसानी से कह सकते हैं कि हमारे बाइक में इंजन हीट होने की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा नहीं आएगी, क्योंकि लिक्विड कूलिंग होने की वजह से किसी भी वेदर में लिक्विड के द्वारा जो है इंजन को कूल्ड किया जा सकता है। चलिए अब हम आपको बता देते हैं इसके इंजन को लेके। तो यहाँ पे आपको ट्रिपल, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि ट्रिपल स्पार्क का इंजन आपको देखने को मिलेगा। 4 वॉल्व का इंजन होगा, 119 सीसी का इंजन है। और अगर इंजन के मैक्स पावर की बात करें तो वो है यहाँ पे 24.5 PS की पावर, वो भी 9750 RPM पे। और अगर हम इसके मैक्स टॉर्क की बात करें तो वो है 18.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क, वो भी 8000 RPM पे। तो जो इसमें पावर निकल के आ रही है और टॉर्क निकल के आ रही है वो काफ़ी बेहतर है, नो डाउट। टॉर्क थोड़ा कम कर दिया गया है लेकिन पावर काफ़ी बेहतरीन है। अगर हम बात करें इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो 13 लीटर का इसका फ्यूल टैंक है। गौर करिएगा, 13 लीटर का इसका फ्यूल टैंक है। तो लगभग सारी बाइक में 12-13 ऐसे ही रहता है। लेकिन अगर हम बात करें इसके मीटर कंसोल को, तो यहाँ पे थोड़ा मुझे बड़ा अजीब लगता है कि इतनी बेहतरीन बाइक में एक जो मीटर कंसोल दिया गया है वो फुली डिजिटल नहीं है। यहाँ पे आपको सेमी डिजिटल यानी कि एनालॉग प्लस डिजिटल आपको देखने को मिलेगा। पल्सर फैमिली में आप लगभग जितने को देखेंगे उतने में ही आपको जो है जो इस मीटर मिलेगा वो आपको सेमी डिजिटल होगा, यानी कि एनालॉग प्लस डिजिटल आपको देखने को मिलेगा।
अगर हम बात करें इसके कुशनिंग की, इसकी सीटिंग पोस्चर की, तो वो काफ़ी बेहतरीन है। यहाँ पे आगे आपको जो है सपोर्टर के लिए कुछ लगाया गया है और पीछे पिलियन सीट को हम नहीं कहेंगे क्योंकि पिलियन सीट का कुशन तो ठीक है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा लंबी राइड में पिलियन वालों को प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन राइडर के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, नो डाउट। और अगर हम बात करें इसकी एग्जॉस्ट की, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक रेसिंग एग्जॉस्ट लगाया गया है, जिसकी वजह से काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा आपके rs200 को। और अगर हम बात करें इसके रियर टायर की, तो यहाँ पे जो इसका रियर टायर है वो है यहाँ पे 130/70 का है वाइड रियर टायर। और साथ ही साथ इसकी जो डिस्क की साइज़ है वो है यहाँ पे 230 mm। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो नाइट्रॉक्स का मोनोशॉक एब्जॉर्बर लगा हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा सस्पेंस प्रदान करेगा बाइक को। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ABS होने की वजह से यहाँ पे भी आपको देखने को मिल रहा होगा। और रियर टायर जो है वाइडनेस होने की वजह से जो आपकी ग्रिप होगी वो काफ़ी बेहतरीन मिलेगी, नो डाउट। अगर हम इसके पूरे ओवरऑल लेंथ की बात करें तो वो है यहाँ पे 1999। और अगर इसके हम ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो वो है 157 mm। और अगर हम इसके वेट की बात करें, पूरे बाइक के वेट की, तो वो है 164 mm। और इसकी जो मैक्स हाइट है वो है यहाँ पे 1114 mm। तो मतलब ठीक ही ठाक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसका बैक लाइट है यानी कि टेल लैंप है वो LED लगाया गया है, काफ़ी शार्प लगता है देखने में। और शार्प नहीं, मुझे तो सच में बहुत अच्छा लगता है क्योंकि एक अलग ही लुक इसमें दिया गया है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है यहाँ पे bajaj वालों की तरफ से। और ये बाइक काफ़ी अच्छी रैंक भी कर रही है, जिनके पास है उनके द्वारा कंप्लेन भी आती है, ऐसी बात नहीं है कि कंप्लेन ना आए, कंप्लेन भी आती है, लेकिन फिर भी बाइक जो है परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा कर लेती है, नो डाउट, क्योंकि इसमें पावर काफ़ी अच्छा प्रोड्यूस होता है 200 सीसी सेगमेंट के हिसाब से। और हम आपको ये भी बता दें कि कंपनी कहती है कि ये जो उनकी बाइक है ये 140 की मैक्स स्पीड तक जा सकती है, लेकिन यहाँ पे आपको ये भी पता होगा कि इंडिया के धुरंधर उन्होंने 140 का है तो वो इसको 150 लेकर ही जाएंगे, नो डाउट। और अगर हमने एक चीज़ आपको बताना भूल गए कि यहाँ पे जो इसका हेडलैम्प दिया गया है उसमें आपको 55 वाट का low beam projector headlamp होगा और 65 वाट का हाई बीम प्रोजेक्टर हेडलैम्प होगा। तो यहाँ पे ट्विन प्रोजेक्टर हेडलैम्प हैं जिनके वाट्स अलग अलग हैं, जिनके वोल्ट अलग अलग हैं, तो मतलब एक लो बीम का होगा, एक हाई बीम का होगा, जिसकी वजह से आपको जो विजिबिलिटी होगी वो काफ़ी बेहतरीन होगी, नो डाउट। और यहाँ पे पल्सर का टैग लगा हुआ है, सारी चीज़ मैंने लगभग आपको बता दी। और आपको ये भी बता दें कि इसमें फ्यूल इंजेक्शन का सपोर्ट देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से आपकी फ्यूल एफिशिएंसी काफ़ी बेहतर होगी। तो अब तक शायद आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी बाइक के बारे में। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इससे जुड़े आपके कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा और हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे।
तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि ये वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी यहाँ पे rs200 के बारे में। तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, बिना लाइक किए मत जाइएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आप सबसे अगले वीडियो में कुछ नए नए फ्रेश फ्रेश वीडियो के साथ। तब तक मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत।